नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24. मैं हूं आपके साथ अनामिका सिंह। खबर हरियाणा से है, जहां पीएम नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई NitiAyog की छठी गवर्निंग काउंसिल की बैठक में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने चंडीगढ़ स्थित कार्यालय से हिस्सा लिया। बैठक के दौरान CM मनोहर लाल ने केंद्र सरकार को बताया कि हरियाणा के एसवाईएल और हांसी बुटाना लिंक नहर जैसे मामले काफ़ी समय से लंबित हैं। उन्होंने इन मुद्दों पर केंद्र सरकार से हस्तक्षेप करने का आग्रह किया ताकि हरियाणा के पानी की समस्या का शीघ्र हल हो सके। उन्होंने प्रधानमंत्री को बताया कि हरियाणा में पराली के पूर्ण निस्तारण के लिए व्यापक योजना तैयार की गई है। केंद्र सरकार के पेट्रोलियम विभाग के सहयोग से 100 कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट स्थापित किए जाने की योजना है, जिससे पराली से होने वाले प्रदूषण से छुटकारा मिलेगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि हरियाणा में जमीनी स्तर पर गरीब लोगों की क्षमता और आवश्यकता की जानकारी के लिए विशेष योजना परिवार पहचान पत्र योजना चलाई जा रही है और संभवतः ये देश में अपनी तरह की पहली योजना है, जिसके तहत अंत्योदय की भावना से गरीब परिवारों की पहचान कर उन्हें हर संभव मदद प्रदान की जाएगी। मुख्यमंत्री ने बताया कि जीएसटी कलेक्शन में हरियाणा देश में बड़े राज्यों में सर्वाधिक कलेक्शन कर रहा है, लेकिन इनपुट टैक्स क्रेडिट के कारण हरियाणा को मात्र 20 प्रतिशत जीएसटी मिलता है। मुख्यमंत्री ने केंद्र सरकार से अधिक जीएसटी कलेक्शन करने वाले राज्य को प्रोत्साहन देने की कई योजना बनाए जाने का आग्रह किया। Prime News24 के लिए हरियाणा ब्यूरो की खास रिपोर्ट।